Welcome back to the AGEOFDATA channel. आज की जो वीडियो है उसमें हम लोग boxplot के बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, पिछली वीडियोस में हम लोगों ने आ, क्या कहते हैं काउंट प्लॉट के बारे में बात किया था, इसमें हम लोग boxplot के बारे में बात कर लेते हैं। तो simply S N S dot libraries वगैरह मैंने आ, पिछली वीडियोस में जो इंपोर्ट करी थी वही चला रहा हूँ मैं। ठीक है, seaborn matplotlib नमपाई और वही जो पिछले में आ, लोड करा था मैंने डेटा वही। तो boxplot, अब देखो इसमें आपको दो पैरामीटर लेने हैं, एक्स और आपके पास आ गया वाई। ठीक है, और इसके बाद आपके पास आ गया डेटा। डेटा में आप लोग वो डेटा यूज़ करेंगे जो आपको चाहिए, मतलब जो आपने लोड किया। मैंने टिप्स डेटा लोड किया हुआ है इसलिए टिप्स ही लिया है। ठीक है, पहला पैरामीटर होगा आपका, आ, इसमें देखो आ, मैं आपको डेटा शो करता हूँ। इसमें मैं हम लोग आ, जो पैरामीटर ले रहे हैं आ, वो ले लेते हैं, एक तो डे का ले लेते हैं और कि किस डे में टोटल बिल जो है कितना हुआ। ठीक है, मैं ये दो चीज़ फाइंड करने के लिए डेटा ले लेता हूँ चार्ट में। तो अब देखो यहाँ पर एक्स ले लूँगा मैं डे और वाई नॉर्मल अपना टोटल बिल, टोटल बिल, हाँ ठीक है। अब इसमें जब आप ये कोड जो है आप अपना रन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का एक बॉक्स, बॉक्स का जो चार्ट है इस तरीके में आपको शो होगा। ठीक है, तो अब देखो ये जो बॉक्स, बॉक्स का जो चार्ट है ये आपको इस फॉर्म में शो हो रहा है। इसको आ, क्या कहते हैं, इंटर क्वार्टाइल रेंज भी कहते हैं। जो ये बॉक्स है इसको इंटर क्वार्टाइल रेंज भी कहा जाता है। ठीक है, फिफ्टी परसेंट पे जो होता है, आ, एक सेकेंड आप इस तरीके समझो। एक तो आपका जो बॉक्स होता है ये, ये तीन आ, क्या कहते हैं, तीन, तीन पार्ट्स में डिवाइड होता है। ठीक है, आपका जो लोअर एज है ये डेटा का ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है, ये आपका फिफ्टी परसेंट होता है, ये आपका सेवेंटी फाइव परसेंट होता है, और जो बाकी ट्वेंटी फाइव परसेंट होता है वो इस एरिया में होता है। ठीक है, तो आ, एक सेकेंड, सबसे पहला ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका जो रहेगा डेटा पॉइंट्स वो आपके यहाँ रहेंगे ट्वेंटी फाइव। इसके बाद आप मिडल पे आओगे, यहाँ पर लाइन खींचे हुई दिख रही है आपको, ये आपका हो जाएगा फिफ्टी, और इसके बाद जो आपका अपर एज है इस बॉक्स का ये हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव। यहाँ तक जो डेटा पॉइंट्स होंगे सेवेंटी फाइव, उसके बाद जो बाकी ट्वेंटी फाइव बचा वो इस फॉर्म में दिखेगा। और ये जो पॉइंट्स दिख रहे हैं आपको यहाँ पर, ये छोटे छोटे जो पॉइंट्स दिख रहे हैं ये आउट आउटरीच मतलब आउट परफॉर्म किया है इन्होंने। ठीक है, ये जो पॉइंट्स हैं इसमें मतलब कि थोड़ा थोड़े लोग ही पेमेंट की, मतलब जो थर्सडे है, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल यहाँ पर थर्सडे लिखा हुआ है, डे लिया हुआ है, तो इसमें आ, बहुत ही कम लोगों ने आ, क्या कहते हैं चालीस डॉलर का जो पेमेंट है वो किया है, ठीक है, इसलिए ये आउट परफॉर्म की रेंज में है, ठीक है। तो यहाँ पर जो बॉक्स बना हुआ है वो मैक्सिमम जो पे हुआ है उसके ऊपर बना हुआ है कि जिसने आ, मतलब आ, बहुत से लोगों ने किस में पे किया है। तो जैसे सबसे ज़्यादा लोगों ने किस में पे किया होगा, आपका हो जाएगा इस पॉइंट से लेके आपके ट्वेंटी डॉलर के बीच में आपका जो पेमेंट है वो हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे भी यहाँ से चालू हो रहा है आपका, ध्यान रखना यहाँ से चालू हो रहा है आपका डेटा है, वहाँ पर इस पॉइंट से आपके इस एरिया में जो पेमेंट है वो बहुत ही ज़्यादा बना है, ठीक है। फ्राइडे में भी, फ्राइडे में थोड़ा हाई रहा है, सैटरडे में थोड़ा सा और हाई, और आपके पास संडे में थोड़ा और हाई रहा है डेटा का जो मतलब जो पेमेंट रहा है टोटल बिल का डेज़ के अकॉर्डिंग, वो संडे में सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अब देखो इसमें आप लोग एक चीज़ और है, अब फॉर एग्जांपल मैं इसमें एक चीज़ और देखता हूँ कि यहाँ पर एक कैटेगरी क्या कहते हैं, एक एक कॉलम और है मेरे ख्याल से स्मोकर का, तो मैं अब ह्यू का ले लेता हूँ, ह्यू यूज़ कर लेता हूँ, H U E is equal to smoker. अब आप देखिए एक तो आपके पास थर्सडे, अब देखो डे के अकॉर्डिंग एक तो आपको पेमेंट पता लग गया कि जो डिनर है उसमें सबसे ज़्यादा पेमेंट कितनी से कितनी रेंज में हो रहा है, और आपको ये भी पता लग गया कि वो जो है कस्टमर्स जो हैं वो स्मोकर हैं भी या नहीं। तो जितने ज़्यादा स्मोकर होंगे जो आपका पेमेंट होगा वो उतना ही ज़्यादा होगा। तो देखो ऑरेंज में है नो और ब्लू है तो येस, ठीक है। तो इस तरीके से देखो आपका जो पेमेंट है वो संडे में बहुत ज़्यादा है, तो इसका मतलब इसमें स्मोकर भी ठीक ठाक हो जाएंगे, ठीक है। इस वे इसी तरीके से आप लोग डेटास को यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आपको कुछ और भी यूज़ करना है तो मतलब आ, कोई और कैटेगरी यूज़ करना चाहते हो, कॉलम यूज़ करना चाहते हो, वो भी आप लोग इस ह्यू में डाल सकते हैं, ठीक है। seaborn में ह्यू का जो ह्यू पैरामीटर है वो ज़्यादा बेनिफिशियल रहता है, इससे आप लोग जो आपके कॉलम्स हैं उसको आप ऐड कर सकते हो, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल मैं स्मोकर हटा के यहाँ पर टिप्स भी डालूँ और फिर एंटर मारूँ, एक सेकेंड, टिप्स की स्पेल इसमें टिप है, सॉरी टिप्स नहीं है, खाली टिप है, इंडेक्स जो है खाली टिप की है। अच्छा चार्ट बहुत ही, हाँ तो चार्ट इस तरीके से बनेगा। तो अभी इसको रहने दो क्योंकि मेरे ख्याल से टिप जो है इसमें बहुत सारी वैरायटी है टिप की, इस वजह से इसके साथ ही चार्ट फेवरेबल नहीं है। तो आप लोग कैटेगरी करें स्मोकर की। हाँ अब देखो इस चार्ट में मैंने टिप्स, टिप जो लिया है उस पर मैं चार्ट इसलिए नहीं बना पाया क्योंकि उसमें दो से ज़्यादा कैटेगरीज हैं, बहुत सारी कैटेगरी हैं, क्योंकि एक डॉलर एक पॉइंट छियासी तो वो जितने डॉलर की टिप होगी वो सबको लेगा, तो चार्ट बनाना मुश्किल हो जाएगा। इस वजह से मैंने स्मोकर लिया है। स्मोकर में दो कैटेगरी होगी, या तो येस होगा या नो होगा, ठीक है। तो इस वजह से आपके जो ओवरऑल ओवरऑल जो पेमेंट है उस पर असर पड़ेगा, ठीक है। अगर स्मोकर है तो पेमेंट ज़्यादा हो जाएगा, स्मोकर नहीं है तो पेमेंट कम हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग बॉक्स चार्ट का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बॉक्स चार्ट का यूज़ समझ में आ गया होगा। अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट कर देना नीचे, मैं उसका भी आपको जवाब दे दूंगा। तो ठीक है, वीडियो यहीं तक रखते हैं। इसके बाद अपनी मुलाकात होगी अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।